Hello friends, welcome to Gargi classes. Rajasthan history में अभी तक अपन बात कर रहे थे Political awareness किस तरीके से आई थी राजस्थान में और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज़ थी जिन्होंने रोल प्ले किया था राजस्थान में Political awareness ना लेके लिए। क्योंकि एक तरफ जहाँ पे प्रिंसली स्टेट्स का रूल चल रहा था राजस्थान में, तो दूसरी तरफ अगर ऑल ओवर देखा जाए तो ब्रिटिशर्स का राज चलना बहुत ज़्यादा डोमिनेट, डोमिनेंस क्रिएट कर चुका था। 1857 का रिवोल्ट हो चुका था जिसमें कि कहीं ना कहीं एक डिसेंट शो कर दी गई थी, एक नाराज़गी शो कर दी गई थी कि भाई ब्रिटिशर्स अब आपको हमारा देश छोड़ के जाना पड़ेगा। तो उसमें ही कहीं ना कहीं प्रेस और जर्नलिज्म जो है उसका भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहा है। क्यों? आज जहाँ पे सोशल मीडिया पे एक मैसेज कोई भी टाइप करता है और वो पोस्ट कर देता है, वो जैसे आग की तरह फैलता फैलता है, उसी तरीके से कोई ज़माना ऐसा था जिस ज़माने की अपन बात कर रहे हैं कि जब ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट में किस तरीके से एक वेव शुरू हुई कि उस ब्रिटिश राज को उखाड़ फेंकने की एक इच्छा शक्ति सब में डेवलप होना शुरू हो गई थी, राइट। तो वो जो शुरुआत थी, वो जो चिंगारी थी, वो कहीं ना कहीं जर्नलिज्म, that means पत्रकारिता के थ्रू और प्रेस के थ्रू ये चीज़ कहीं ना कहीं सफल हो पाई और इन्होंने इन दोनों सेगमेंट्स ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। तो आज अपन जानने की कोशिश करेंगे कि राजस्थान में कौन से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर्स, पब्लिकेशंस उस टाइम पे चलते थे और उनका कौन एडिटर हुआ कर, हुआ करता था, कहाँ से सेंटर था जहाँ से उनका पब्लिकेशन हुआ करता था, वो सारी चीज़ें जानने की कोशिश करेंगे आज अपन। सबसे पहले अपन देखते हैं इसका थो-, थोड़ा सा इंट्रोडक्शन। देखो, जो प्रेस या फिर जो मैगजीन्स या न्यूज़पेपर जो भी हुआ करते थे ना, उनका मेन पर्पज़ होता था कि कैसे भी करके राजस्थान के लोगों में एक Political awareness लेके आना, एक नेशनल अवेयरनेस लेके आना राजस्थान के लोगों में। इसके साथ में जो ब्रिटिशर्स जो भी अत्याचार किया करते थे, जो भी एट्रोसिटीज़ किया करते थे, उन एट्रोसिटीज़ को और जो लोग थे उन लोगों के द्वारा जो आंदोलन किए जाते थे उन अत्याचारों के खिलाफ, उन आंदोलनों को इन पब्लिकेशंस के थ्रू स्प्रेड किया जाता था, लोगों तक पहुंचाया जाता था। ये एक इंपॉर्टेंट रोल हुआ करता था। और राजस्थान में बात की जाए तो मेन सेंटर उस टाइम पे था अजमेर। अजमेर में से अजमेर अपन जब भी देखेंगे आने वाले जो इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर देखने वाले हैं उनमें ज़्यादातर का पब्लिकेशन राजस्थान के अजमेर से ही हुआ करता था, राजस्थान की अगर पर्टिकुलरली बात करें। अब अगर राजस्थान में बात करें तो रेवोल्यूशनरी मूवमेंट जितने हुए थे उनको भी स्प्रेड करने में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था ट्वेंटियथ सेंचुरी में इन न्यूज़पेपर्स में थ्रू आउट राजस्थान। ओके, तो इस तरीके से जो क्रिश्चियन मिशनरीज जो थे ना, उन्होंने राजस्थान में सबसे पहला पेपर पब्लिश किया था जिसका नाम था लीथो प्रेस। क्या नाम दिया गया था?
लीथो प्रेस 1864 में। और इसका पर्पस क्या था? रिलीजियस बुक्स को पब्लिश करना, लिटरेचर को पब्लिश करना, कि इंग्लिश, देखो टारगेट क्या हो गया था 1830s में, जैसे ही चार्टर एक्ट आया था 1833 का, तो उसके बाद में टारगेट ये हो गया था कि कैसे भी करके यहाँ के लोगों को अब धीरे धीरे क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करना शुरू कर दो। तो जो मिशनरीज थे ना वहाँ के, जो यूरोप से आए थे क्रिश्चियन मिशनरीज, उन्होंने ये एक लिटरेचर का या फिर राइटिंग का जो मेथड था ना वो अडॉप्ट करना शुरू कर दिया था, जिसमें यहाँ की लोकल लैंग्वेजेस में बाइबल को ट्रांसलेट करना हो गया या फिर रिलीजियस बुक्स हो गई, लिटरेचर हो गई, उनको स्प्रेड करने का सबसे इंपॉर्टेंट काम था इन क्रिश्चियन मिशनरीज का। ठीक है, तो इस तरीके से 1864 में लीथो प्रेस नाम से सबसे पहली प्रेस शुरू हुई थी अगर राजस्थान की अपन बात करें। और उसका पर्पज़ क्या था? क्रिश्चियन मिशनरीज के जो टारगेट्स थे उनको अचीव करना। और ये शुरुआत कहाँ से हुई थी? ब्यावर से। तो अपने को ध्यान रखना ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। नेक्स्ट अगर अपन देखें, ज़्यादातर अगर न्यूज़पेपर जितने भी पब्लिश हुए थे उनका मेन सेंटर कहाँ था? अजमेर। सबसे पहले जितने भी न्यूज़पेपर जो इंपॉर्टेंट थे नेशनल मूवमेंट के टाइम पर अगर स्पेसिफिकली अगर अपन बात करें तो, ठीक है। अगर अपन बात करें मेवाड़ गैजेट नाम से जो न्यूज़पेपर था वो सबसे पहले कहाँ पब्लिश हुआ? तो वो पब्लिश हुआ था जोधपुर में 1866 के अगस्त में। ऐसे ही महाराणा सज्जन सिंह ने अपनी एक खुद की पब्लिकेशन शुरू की थी जिसका नाम था Sajjan Kirti Sudakar, उदयपुर से शुरू की गई थी। ये एक फोर्टनाइटली थी, दैट मीन्स हर पंद्रह दिन में एक बार ये न्यूज़ मतलब मैगजीन प्रिंट हुआ करती थी और इसकी शुरुआत हुई थी 1879 में। और इसकी इंस्पिरेशन कहाँ से ली थी महाराणा सज्जन सिंह ने? स्वामी दयानंद सरस्वती जी से। ये और डिटेल अपन आगे जानने की कोशिश करेंगे, राइट। मौलाना सॉरी मौलवी मुराद अली, इन्होंने राजस्थान गैजेट नाम से न्यूज़पेपर शुरू किया था सबसे पहले 1882 में, वो भी अजमेर से ही किया था। ऐसे ही Rajasthan Times नाम से भी एक न्यूज़पेपर शुरू हुआ था 1885 में, वो भी अजमेर से ही शुरू हुआ था और इसकी शुरुआत की गई थी लक्ष्मण दास के द्वारा। इसी तरीके से मुंशी समर्थदान चारण के द्वारा एक न्यूज़पेपर शुरू किया गया था जिसका नाम था राजस्थान समाचार और इसकी शुरुआत की गई थी 1889 में। ऐसे ही राजस्थान केसरी नाम से भी एक न्यूज़पेपर शुरू हुआ था, उसकी पब्लिकेशन हुई थी कहाँ से? वर्धा। कब? 1919 में। विजय सिंह पथी पथिक, रामनारायण चौधरी, ये लोग इससे एसोसिएटेड मेंबर थे। आगे देखेंगे अपनी डिटेल, ठीक है। तरुण राजस्थान, इसकी पब्लिकेशन शुरू हुई थी अजमेर से 1920 में। ऐसे ही नवीन राजस्थान नाम से एक न्यूज़पेपर शुरू हुआ था, इसकी शुरुआत की गई थी राजस्थान सेवा संघ के द्वारा 1921-22 के सन में, साल में। अब देख लेते हैं मेजर न्यूज़पेपर्स राजस्थान में कौन-कौन से हुए, उनकी डिटेल। सबसे पहले Sajjan Kirti Sudakar, ये महाराणा सज्जन सिंह ऑफ उदयपुर ने शुरू किया था 1879 में। उदयपुर से इनकी पब्लिकेशन हुआ करती थी और इस पब्लिकेशन को शुरू करने के लिए इनको प्रेरणा कहाँ से मिली थी? दया, स्वामी दयानंद सरस्वती जी से। ऐसे ही ये एक वीकली फोर्टनाइटली थी वैसे, बेसिकली वीकली नहीं थी, फोर्टनाइटली, है ना। तो ये एक फोर्टनाइटली एक न्यूज़पेपर था, मतलब एक मैगजीन हुआ करती थी जो कि हिंदी में हुआ करती थी, ठीक है, जो कि मेवाड़ के एक ऑफिशियल गैजेट के तौर पे पब्लिश हुआ करती थी, ठीक है। तो इस तरीके से ऑफिशियल गैजेट हुआ करता था, किस तरीके से फंक्शनिंग होती थी, मतलब जो एडमिनिस्ट्रेटिव न्यूज़ हुआ करती थी ना, वो मेनली इस पब्लिकेशन में पब्लिश की जाती थी सज्जन, Sajjan Kirti Sudakar में। ऐसे ही राजपूताना गैजेट, इसकी शुरुआत की गई थी मौलवी मुराद अली के द्वारा 1882 में अजमेर से। और ये जो था, इसकी स्पेसिफिकेशन क्या थी, ये बाईलिंगुअल पब्लिकेशन था, मतलब दो भाषाओं में पब्लिश हुआ करता था। ऐसे ही आगीबान नाम से भी एक न्यूज़पेपर और पब्लिश हुआ करता था, जिसकी शुरुआत की गई थी जय नारायण व्यास के द्वारा 1937 में ब्यावर से। इसका मेन पर्पज़ क्या था, जागीरदारी और जो सामंती पर जो एक जो सिस्टम चल रहा था फ्यूडल लॉर्ड्स वाला सिस्टम, उसकी कमियों को उजागर करना। कहने का मतलब जागीरदारी और सामंती सिस्टम जो था ना, उसके अगेंस्ट में लोगों को तैयार करना और आंदोलन करने के लिए ये काम करता था न्यूज़पेपर आगीबान, ठीक है। आप इसके कॉन्टेक्स्ट को भी आप याद करने की कोशिश करना, क्योंकि इनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। ऐसे ही नवीन राजस्थान एक न्यूज़पेपर आया 1922 में, इसकी शुरुआत की गई थी राजस्थान सेवा संघ के द्वारा। बाद में इसका पब्लिकेशन हैंडओवर कर लिया गया था विजय सिंह पथिक के द्वारा, जो कि राजस्थान में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं इंडिपेंडेंस की जो स्ट्रगल थी उसमें, ठीक है। इसका मेन एम क्या था कि जो भी एक्सप्लॉइटेशन, जो भी शोषण हुआ करता था, जो भी अत्याचार हुआ करते थे पीजेंट्स पे या भीलों पे, उनके बारे में एक्सपोज करना, लोगों को जागरूक करना कि कैसे जो प्रिंसली स्टेट्स हैं या प्रिंसली रूलर्स हैं वो और अंग्रेज़ मिलकर के शोषण करते हैं यहाँ के लोगों का। ऐसे ही एक न्यूज़पेपर था, उसका नाम था राजपुताना गैजेटियर। इसका भी एडिटर, एडिटिंग जो थी वो की जाती थी मौलवी मुराद अली के द्वारा। 1885 में शुरू हुआ था, अजमेर से ही इसकी शुरुआत हुई थी। इसका मेन एम क्या था, जो भी प्रिंसली राजा थे, प्रिंसली रूलर्स थे, वो किस तरीके से एट्रोसिटीज़ किया करते थे उसके बारे में एक्सपोज करना। दूसरा, जनता और समाज, that means लोगों के बीच में, पीपल एंड सोसाइटी, उनके बीच में जो डर था ना, उस डर को हटाने के लिए ये काम किया करता था राजपूताना गैजेटियर। तो दो काम हो गए, एक तो प्रिंसली रूलर्स जो थे उनका एट्रोसियस जो एटीट्यूड हुआ करता था, जो ऑपरेशन हुआ करता था, जो लोगों का शोषण किया करता थे, अत्याचार होता था लोगों पर, उसको उजागर करना, और दूसरी तरफ लोगों को एम्पावर करना, सोसाइटी को एम्पावर करना। ऐसे ही एक और न्यूज़पेपर, उसका नाम था तरुण राजस्थान। इसको पब्लिश किया गया था रामनारायण चौधरी की एडिटरशिप के अंडर में, मतलब इसकी एडिटिंग किया करते थे रामनारायण चौधरी जी। साथ में इनको असिस्ट किया करते थे शोभालाल गुप्त। 1920 से 1930 के दशक में ये लॉन्च हुआ था तरुण राजस्थान। इसका मेन काम क्या था कि जो भी मैसेक्रीज हुए थे ना, मतलब जो जो भी एक तरीके से हत्याकांड हुए थे राजस्थान में, जैसे नीमूचना में हुआ था, सिरोही में हुआ था, जोधपुर में हुआ था, इनके बारे में एक्सपोज करना, लोगों को जानकारी देना। ऐसे ही एक न्यूज़पेपर राजपुताना समाचार ये शुरू किया गया था, राजपुताना समाचार 1850 से 1860 के दशक में। और इसके संपादक कौन थे, एडिटर कौन थे? मास्टर कन्हैया लाल, वो मेन एडिटर इसके थे। और इसकी पब्लिकेशन कहाँ से शुरू हुई थी? जयपुर से। और ये एक वीकली न्यूज़पेपर हुआ करता था, ठीक है, क्या था? वीकली न्यूज़पेपर। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, ये बाइलिंगुअल था, एक हिंदी और उर्दू में दोनों में आया करता था ये न्यूज़पेपर। मेन एम क्या था कि गवर्नमेंट की एक्टिविटीज़ में क्या करप्शन है, पब्लिक करप्शन को एक्सपोज करना, पब्लिक इंटरेस्ट को अपहेल्ड करना और गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज़ करना, ये इसका काम हुआ करता था राजपुताना समाचार का। ऐसे ही प्रभात, ये जो पब्लिश किया गया था न्यूज़पेपर, इसको पब्लिश किया गया था ललित नारायण के द्वारा 1932 में, ठीक है। और इसके एडिटर थे सिद्धार्थ डिड्डा और डड्डा, और इसके अलावा साथ में इनको असिस्ट किया करते थे सत्यदेव विद्यालंकार, ठीक है, क्या नाम था? सत्यदेव विद्यालंकार, विद्यालंकार नहीं विद्यालंकार। एक तो सिद्धार्थ डड्डा और एक हो गए सत्यदेव विद्यालंकार, प्रभात के मेन एडिटर। और इसको पब्लिश किसके द्वारा किया गया था? ललित नारायण के द्वारा। और मेन एम क्या था कि जनता में एक तरीके से पब्लिक में पॉलिटिकल अवेयरनेस स्प्रेड करना, लोगों में एक सेल्फ रिस्पेक्ट का सेंस लेकर के आना, क्योंकि अंग्रेज़ों ने बहुत ज़्यादा परेशान कर दिया था लोगों को कि भाई आप लोग बहुत इन्फीरियर हो, इंग्लिश जो है वो सुपीरियर है। और रही सही में इस चीज़ को सपोर्ट किया था हमारे यहाँ के प्रिंसली स्टेट्स ने, प्रिंसली किंग्स ने, तो और ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ा था। तो कहीं ना कहीं लोगों में एक सेल्फ रिस्पेक्ट की भावना उजागर करने के लिए इस न्यूज़पेपर ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। Next newspaper is Rajasthan Times. ये न्यूज़पेपर जो था वो इंग्लिश में लॉन्च हुआ और इसका एडिटिंग होती थी बख्शी लक्ष्मण दास के द्वारा। और पब्लिकेशन कहाँ से होता था? अजमेर से। 1885 से इसकी शुरुआत हुई थी। मेन एम क्या था कि जो प्रशासन है उसके अंदर क्या कमियां हैं उनको एक्सपोज करना, जग जाहिर करना। ऐसे ही राजपूताना हेराल्ड की बात करें, ये इंग्लिश पेपर था जिसको अजमेर से पब्लिश किया गया था 1885 में हनुमान सिंह की एडिटरशिप के अंडर में। इसका जो एक फेमस था राजपूताना हेराल्ड के लिए एक चीज़ वो थी कि जो एजेंट टू गवर्नर जनरल जो थे ना, एजीजी, उनके फंक्शन में जो भी कमियां होती थी उनको क्रिटिसाइज़ किया करता था। तो क्रिटिसिज्म के लिए बहुत फेमस था और पर्टिकुलरली एजीजी के क्रिटिसिज्म के लिए, ठीक है। इसने साथ में जो बंदोबस्त सिस्टम तो था ना, सेटलमेंट जो हुआ करते थे, उन सेटलमेंट सिस्टम्स में जो स्कैम हुआ करते थे, करप्शंस हुआ करते थे, उनको बिना किसी डर के एक्सपोज करते थे लोगों के सामने कि किस तरीके से ब्रिटिश जो सरकारी नौकर हैं वो किस मतलब किस तरीके से भ्रष्टाचार करते हैं, यहाँ पे करप्शन को फैला रहे हैं। इसके अलावा इंपॉर्टेंट न्यूज़पेपर है that is Rajasthan weekly. Rajasthan weekly की अगर बात करें तो इसकी शुरुआत की गई थी ऋषि दत्त मेहता के द्वारा और कहाँ से, ब्यावर्स में, और 1923 में, ठीक है। इसके अलावा अगर अपन देखें इसका मेन एम था वो था पब्लिक में एक अवेयरनेस स्प्रेड करना, लोगों की समस्याओं के बारे में जानकारी फैलाना कि क्या समस्याएं हैं जिनको एड्रेस करने की ज़रूरत है। जैसे कि उदयपुर, जयपुर, हाड़ौती वाले रीजन या जोधपुर, मारवाड़ वाले रीजन में लोगों की क्या समस्याएं थी, उनको एड्रेस करने के लिए कहीं ना कहीं वो जो परेशानियां जो लोग सामना करते थे उनको एक्सपोज करना एक तरीके से पब्लिश किया करता था ये न्यूज़पेपर। और last and the least, last but not the least important newspaper Rajasthan Kesari, जो कि वर्धा से पब्लिश हुआ करता था। इसका पब्लिकेशन वर्धा से हुआ करता था और इसका एडिटर कौन थे मेन, विजय सिंह पथिक, और शुरुआत उसकी हुई थी 1919 में। इसका एम था मेन कि जो पीजेंट्स थे ना, जो भी एक तरीके से खेतों में काम करने वाले मजदूर थे, उनके एजिटेशन, उनके विद्रोह से संबंधित जानकारी को फैलाना। और स्पेसिफिकली कौन से रीजन, बिजोलिया रीजन। बिजोलिया के जो आंदोलन के बारे में अपन आने वाले कमिंग वीडियोस में एक दो में पढ़ेंगे तब आपको और क्लियर हो जाएगा। तो बिजोलिया में जो मतलब खेतीहर मजदूर थे, पीजेंट्स थे, उनके द्वारा जो आंदोलन किया गया था ना, उसके बारे में मेनली यहाँ इसमें आर्टिकल आया करते थे राजस्थान केसरी में। और वो भी होम पेज पे, जो फ्रंट पेज हुआ करता था, वहाँ पर मतलब एक तरीके से मेंशन किया जाता था इस इंपॉर्टेंट सेगमेंट को। इसी तरीके से जो विजय सिंह पथिक थे उनको सपोर्ट करते थे को एडिटर्स जो थे, सी ओ है ये, के ओ नहीं है, को एडिटर्स थे वो थे जैसे रामनारायण चौधरी, ईश्वरदान अशीसा, ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट एक तरीके से असिस्ट, असिस्टेंस प्रोवाइड किया करते थे विजय सिंह पथिक को। और इसके अलावा मैनेजर के तौर पे अपॉइंट किया गया था हरि भाई किंकर को। तो ये जो नाम है ना, जो भी मैंने बताए हैं पर्टिकुलर न्यूज़पेपर से एसोसिएटेड, तो आपको एज इट इज़ याद रखने हैं, प्रैक्टिस करो, क्योंकि ऐसे किसी क्वेश्चन पूछ लिया जाते हैं कि भाई विजय सिंह पथिक इनमें से कौन से न्यूज़पेपर से एसोसिएटेड था, या फिर रामनारायण चौधरी, या फिर ईश्वरदान अशीषा, या फिर हरिभाई किंकर किससे एसोसिएटेड था, ठीक है। ये जो राजस्थान केसरी था वर्धा से जो पब्लिकेशन हुआ था इसको फाइनेंशियल सपोर्ट दिया जाता था। जमनालाल बजाज ने इसकी पूरी जिम्मेदारी ले ली थी कि बोले कि पैसा मैं इसके लिए पूरा मैं अरेंज करूंगा। तो ऐसे करके आज अपन ने राजस्थान के इम्पोर्टेंट न्यूज़पेपर्स, उनकी पब्लिकेशन प्लेस, उससे एसोसिएटेड पर्सनैलिटीज़ और उनका क्या कॉन्टेक्स्ट हुआ करता था वो जानने की कोशिश की। इसके अलावा और भी छोटे-मोटे बहुत से न्यूज़पेपर्स हैं, तो आप जब नोट्स कलेक्ट करोगे तो नोट्स में आपको उनकी डिटेल मिल जाएगी। बाकी जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो मैंने आपको ऑलरेडी कवर करा दी हैं। ठीक है, तो आज की डिस्कशन यहीं ख़त्म होती है। Thank you.